यही वो कुआं है जिसमें पांडव पानी पिया करते थे। और कुएं के बारे में क्या राज है इसका?
ये द्रौपदी कूप कहा जाता है।
अच्छा,
और यहाँ वनवास के समय पांडव लोग जब रुके हैं।
नमस्कार, स्वागत है एक नए वीडियो के साथ। अभी मैं जिस जगह पे खड़ा हूँ, ये जो आप दीवार देख रहे हैं, ये है पांडव किले की दीवार। यहाँ पे अब आपको एक चीज़ दिखाते हैं। यहाँ पे देखो बहुत सारी ये गिट्टी हैं, या इनको बोल सकते हैं पत्थर हैं, यहाँ पे बहुत सारे रखे हुए हैं। तो ऐसा मानना है कि ये पत्थर इसलिए रखा जाता है जिसकी कोई मन की मुराद हो वो पूरी करने के लिए, ऐसा लोग बताते हैं। ऐसा ही है दादाजी? आप लोग यहीं के हो क्या? अच्छा, कहाँ आप लोग कहीं से आए हो? लखनऊ से आए। वाकई ये इसकी यही सच्चाई है कि मतलब इसमें, हाँ, तो यहाँ पे रखते हैं और जो तुम्हारी मन की मनोकामना है वो पूरी होती है। हम आपको बता दें, इस वीडियो में आपको दिखाएंगे पांडवों का किला, जहाँ पे उन्होंने 12 साल तपस्या की थी। अभी मैं हूँ सीतापुर ज़िले में और नैमिषारण्य धाम के आसपास ही। इस साइड को जाएंगे तो हनुमानगढ़ी के लिए जाएगा रास्ता, और यहीं पे है पांडवों का किला। और हम भी रख देते हैं एक गिट्टी की भाई, लेकिन वो बताया नहीं जाता कि आपने क्या मांगा है। तो यहाँ पे मैंने रख दिया है और मैंने मन में ही वो मांग लिया है, लेकिन आपके साथ में वीडियो के साथ भी कंटिन्यू है। जो मैंने मांगा है वो मेरे दिमाग में चल रहा है। तो देखते हैं पूरी हो जाएगी तो हम आपको ज़रूर बताएंगे। तो चलिए अभी चलते हैं यहाँ से पांडव किला। तो अभी मैं जिस जगह पे खड़ा हूँ, ये देख रहे हो, ये है एक कुआँ। और ऐसा बताते हैं कि ये पांडव का कुआं है, यहाँ पे पांडव लोग पानी पीते थे। यहाँ के स्थानीय दादा से पूछेंगे। सबसे पहले अपना नाम बताओ दादा।
अवधेश सिंह,
अच्छा, ये कुएं के बारे में क्या राज है इसका?
ये द्रौपदी कूप कहा जाता है।
अच्छा,
और यहाँ वनवास के समय पांडव लोग जब रुके हैं सोमावती अमावस्या के लिए, सब तब ये निर्माण हुआ होगा शायद।
हाँ हाँ हाँ, अच्छा, तब इस कुएं का निर्माण हुआ था तब के ज़माने में। तो ऐसा बताते हैं कि इस कुएं से दूध निकलता था।
हाँ, तब के ये भी बात सत्य है, लेकिन अब आंखों देखी हमारी तो है नहीं, लेकिन शायद सुना यही जाता है।
हाँ, जैसे जैसे हमारे पिताजी हैं, उन्होंने मुझे बताया, हम अपने बच्चों को बताएंगे, ऐसे तो पता चलता होगा ना दादा?
हाँ, इसी प्रकार पूर्वजों द्वारा जाना गया है।
हाँ, तो आप यहीं के स्थानीय हैं?
हाँ, हैं हम यहीं के, यहाँ से 15 किलोमीटर दूर रहते हैं।
अच्छा, तो जैसा कि दादा ने बताया, आपको भी कुछ पता है यहाँ के बारे में महाराज? हाँ, तो जैसा भी था दादा ने बताया, ये द्रौपदी कूप है और ये मतलब यहाँ जब तपस्या करने पांडव लोग आए थे तो इस कुएं में ही वो पानी पिया करते थे। तो यही वो कुआं है जैसा कि दादाजी बता रहे थे, इसे बोलते हैं द्रौपदी कूप। पांडव यहीं पर रहा करते थे। अभी हम कुएं को ऊपर से दिखाएंगे, काफ़ी गहरा है हमारे हिसाब से, लेकिन इस पर सीढ़ियाँ बनी हुई चढ़ने के लिए। और देख सकते हो ये है कुआं, काफ़ी गहरा है और बहुत पुराना है। हम एक चीज़ आपको बताते हैं, ये दोनों चीज़ आप देख रहे हैं, इनमें वो फंसाने के बाद में वो जो लगाई जाती था, पहले जब जंगल में राजा लोग भ्रमण पे जाते थे तब वो लेके चलते डोलची और डोरी ऐसे बोलते थे। तो ये में वो पिलर फंसा के वो चक्री जैसी लगा के पानी निकालने के लिए वो काम आते। तो कुएं में अभी वो बने हुए हैं।
और यही वो कुआं है जिसमें पांडव पानी पिया करते थे। और ये किला क्या बेसिकली यहाँ पे बस्ती हो गई है और बहुत सारे मंदिर हो गए हैं, बहुत पुरानी बात भी हो गई है, लेकिन ये कुआं अभी भी उसी तरीके से यहाँ पर है। तो अभी हम चलेंगे किले की तरफ। जैसा कि वो दीवार पड़ी थी वहाँ से कुएं की तरफ से अभी हम आ गए हैं पांडव किला की तरफ। देख सकते हैं दोस्तों, एक ये बिल्डिंग टाइप में बना दी गई है, बेसिकली ये किला नहीं है। हमारे हिसाब से यहाँ पे पुरानी बिल्डिंग हो गई, यहीं पे किला होगा तो उसको रीडेवलपमेंट उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा कर दिया गया है। तो सबसे पहले हम आपको दिखा दें, यहाँ पे लिखा हुआ है प्रमुख दर्शन श्री पांच पांडव एवं द्रौपदी मंदिर और पांडव किला। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे उत्तर प्रदेश टूरिज्म की तरफ से बोर्ड लगा है, यूपी की मतलब उत्तर प्रदेश टूरिज्म की टैगलाइन क्या है, यूपी नहीं देखा तो इंडिया नहीं देखा।
आगे आ जाओ सभी लोग, सभी लोग अंदर में आ जाए। 5 पांडव, छठे नारायण माता द्रौपदी हैं।
अगर आप देखेंगे उत्तर प्रदेश की टैगलाइन, मैं तो पहली बार देख रहा हूँ उत्तर प्रदेश टूरिज्म की टैगलाइन, यूपी नहीं देखा तो इंडिया नहीं देखा।
नैमिषारण्य की 84 कोटि परिक्रमा यहीं से पूरी होती है।
यहाँ पे लिखा हुआ है पांडव किला।
अपना नाम लिखाएं, गांव का नाम लिखाएं, जिले का नाम लिखाएं।
जैसा कि आपको बता दें यहाँ पे जैसा कि लिखा हुआ है, द्वापर युग में आज से लगभग 5500 वर्ष पूर्व पांचों पांडवों ने पातालपुरी हनुमान मंदिर को स्थापित किया था।
गोंडा, बहराइच, नागपुर, श्रावस्ती, सीतापुर, हरदोई, लखीमपुर, खीरी, नेपाल बटा।
अज्ञातवास के समय पांचों पांडवों ने हनुमान जी की पूजा अर्चना तथा यहीं पर अज्ञातवास का समय व्यतीत किया था, इसीलिए पांडव किला के नाम से जाना जाता है।
सभी लोग आ जाओ। नमो अबुल दीन जा।
जैसा कि आप अगर आप अंदर की तरफ नज़र डालेंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है श्री पांच पांडव एवं द्रौपदी मंदिर। यहाँ पे द्रौपदी जी का भी मंदिर है, मतलब जब पांडव आए होंगे तो द्रौपदी जी भी आई होंगी यहाँ पे साथ में। अगर आपको द्रौपदी जी का दूसरा नाम पता है तो मुझे ज़रूर बताना। अगर आप अंदर जाने की कोशिश करेंगे तो सबसे पहले पूछ लेंगे कि अंदर क्या पांडवों की कोई मूर्ति है या कोई अंश है, या अंदर महाराज जी से जानने की कोशिश करेंगे। तो चलिए अंदर चलते हैं। और यहाँ पे दान पात्र वगैरह भी लगा हुआ है और यहाँ पे प्रमुख मंदिर का मतलब जो एक होता है ना कि मतलब जो दान किया गया है उस वजह से।
तो किसी किराना की आशीर्वाद है।
तो अंदर पूछते हैं।
पहले भी किसी भी।
अपना राम बाबू शुक्ला जी हैं। बोलिए श्री वृंदावन बिहारी लाल की, बोलिए अनंत बलवंत हनुमंत लाल की। जहाँ पर आप सभी लोग विराजमान हैं, खड़े हैं, इसका शुद्ध नाम है हनुमानगढ़ी पांच पांडव किला। इसका पांच पांडव किला नाम क्यों पड़ा? ये उस समय की बात है जब mahabharat का युद्ध समाप्त हुआ, पांडव ने जब कौरवों का वध कर दिया तो इनको पाप लग गया। तो भगवान विष्णु के पास गए पांडव लोग, कहा प्रभु हमने अपने भाइयों का वध कर दिया है, हमको पाप लग गया है, अब हम कहाँ जाएं, क्या करें, कोई रास्ता बताइए कि क्या, क्या हम करें। तो कहा ऐसा करिए, आप यहाँ से जाइए नैमिषारण्य और वहाँ पर तपस्या करिए। यदि सोमावती अमावस्या पड़ जाए तो आप लोग स्नान करिएगा आज गंगा गोमती माता में और आप लोग तर जाएंगे। तो पांच पांडव लोग यहाँ पर आकर के एक पैर दुई भुजा उठाए, रव चितमय सन्मुख मन लाए, मगर 12 वर्ष में सोमावती पड़ी ही नहीं। तब पांडवों को क्रोध आ गया और क्रोध में आकर के सोमावती अमावस्या को इन्होंने श्राप दे दिया क्या कहा कि हमने तुम्हारे लिए 12 वर्ष यहाँ पर तपस्या किया, मगर सोमावती पड़ी ही नहीं। जाओ, तुमको हम श्राप दिए जा रहे हैं, आगे कलयुग आ रहा है, साल में एक बार नहीं कई कई बार सोमावती पड़ती जाएंगी, नाना जात के लोग यहाँ पर आकर के स्नान करेंगे और तरते जाएंगे। फिर 5 पांडव भाइयों यहाँ से हिमालय को चले गए। हिमालय में जाकर के 4 भाई वहीं पर गल गए। धर्मराज युधिष्ठिर, जिन्होंने कभी झूठ नहीं बोला, मैं शरीर के साथ वैकुंठ को चले गए। बोलिए श्री 5 पांडव महाराज की, बोलिए वृंदावन बिहारी लाल की, द्रौपदी माता की, अनंत बलवंत हनुमंत लाल की।
श्री माता द्रौपदी जी की एक यहाँ पे प्रतिमा मतलब तस्वीर लगी हुई है। और ये देखो यहाँ पे सहदेव जी हैं, अर्जुन जी, भगवान श्री कृष्ण जी हैं, धर्मराज और भीमसेन, नकुल जी, पांचों पांडवों की यहाँ पे तस्वीरें लगी हुई हैं। और जैसा कि महाराज जी ने बताया, पूरी जानकारी इस जगह के बारे में दी। ऊपर की तस्वीर में देख पा रहे हैं, मैं जूम कर देता हूँ यहाँ से। बताया जा रहा है कि ये बाली सुग्रीव की लड़ाई होती हुई तस्वीर है। और ये वैसे बेसिकली है हनुमान गढ़ी, और यही वो मंदिर है जिनकी पांच पांडव पूजा करते थे, उन्होंने ही इसकी स्थापना की है। अभी मैं आगे चल के आपको दिखाता हूँ। ये लिखा हुआ है यहाँ पे बोर्ड में हनुमान गढ़ी, उत्तर प्रदेश टूरिज्म। यूपी नहीं देखा तो इंडिया नहीं देखा। यहाँ पे उसके बारे में लिखा हुआ है, मंदिर के बारे में, कि नैमिषारण्य स्थित चक्रतीर्थ के बाएं तरफ लगभग 500 मीटर की दूरी पर ऊंचे टीले पर 21 फीट लंबी दक्षिणी मुखी हनुमान जी का विग्रह स्थापित है। और यहाँ पे भी लिखा हुआ है, भगवान श्री राम और रावण युद्ध के समय अहिरावण ने जब राम तथा लक्ष्मण जी का अपहरण किया, तब हनुमान जी ने पातालपुरी में जाकर अहिरावण का वध करके कंधों पर श्री राम और लक्ष्मण जी को बैठाकर यहीं दक्षिण दिशा यानी लंका की ओर प्रस्थान किया। या हनुमान जी दक्षिणी मुखी प्रकट हुए। यहीं पे पांडवों ने mahabharat में युद्ध के उपरांत आकर 12 वर्ष की तपस्या की थी। तो ये दोस्तों देख सकते हो, यही वो मंदिर है, यहीं पे बजरंगबली जी अहिरावण का वध करके यहीं पे आए थे। अभी हम लोग मंदिर के अंदर गए थे क्योंकि वहाँ पे कैमरा अलाउ नहीं था, लेकिन मैंने छोटी सी क्लिप जो बनाई है भगवान श्री बजरंगबली जी की, वो मैंने आपको दिखाई है। यही है हनुमानगढ़ी का जो एंट्री, जहाँ से दादी माँ आ रही हैं, यहीं से एंट्री कर सकते हैं। और यहाँ पे महाराज लोग कुछ लोग बैठे हुए हैं। और ये है एग्जिट पॉइंट, यहाँ पे देख सकते हो हनुमानगढ़ी का एंट्री गेट इस टाइप का बना हुआ है यहाँ पे। इस वीडियो के माध्यम से मैंने आपको Pandav ka kila दिखाया और जहाँ पे पांडव जल पीते थे उस कुएं को भी मैंने आपको दिखाया। जैसा कि मान्यता है उस दीवार के वहाँ पे एक पत्थर रख देने से अगर आप कोई मनोकामना मांगते हैं कोई भी, वो आपकी पूरी हो जाएगी, लेकिन उस मनोकामना को आपको मन में रखना होगा। तो जैसा कि देख रहे हैं दोस्तों, ये है एक मंदिर बना हुआ है साउथ इंडिया स्टाइल में, मतलब साउथ में जैसे मंदिर होते हैं अपने इंडिया के अंदर, वैसा मंदिर बना हुआ है। और यहाँ पे भगवान विष्णु की एक बहुत ऊंची प्रतिमा विराजमान है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। तो इस वीडियो में मैंने जो दिखाया पांडव जी का किला, जहाँ पे पांडवों ने 12 साल तपस्या की थी स्वर्ग जाने के लिए, जो उन्होंने मतलब अपने भाई लोगों को मारा था और भी कई लोगों को उन्होंने मारा था, तो उन पर भी एक दोष लगा हुआ था। तो नैमिषारण्य एक ऐसी जगह है जहाँ आपको आपने जो भी पाप किए हों आपको पाप धुलने हैं, तो यहाँ पे आपको तीर्थ स्थल पे आना ही चाहिए। मतलब अगर आपने यहाँ नहीं आया दुनिया मतलब इंडिया में रहकर, तो फिर कहीं नहीं आया। तो इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करेंगे, मिलेंगे अगली वीडियो के साथ में, तब तक जय श्री राम।